बाबा, ऐसे तो घर का माहुल खराब हो रहा है, पूरा का पूरा मम्मी और चाची की लड़ाई की वज़े से, तो कुछ तो कुछ तो करना पड़ेगा घर में, ऐसे दोड़ी चलेगा रोज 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 दिमाग कराब होता है साही के रहा है कालू ये घर का नास हुआ पड़ा ये जी कुछ तो करना पड़ेगा घर तो क्या करें फेर है ऐसा कर सकते हैं मम्मी को नानी के बेज़ देते और फिर चाची अकीली रह जाएगी घर में तो साहद हो सकता है सबसे अच्छे से रहें और मम्मी का भी लगे चाची को की मम्मी की तकाम करती है तो हो सकता है समझे कुछ चीजों को लाता हूँ बुला के जब से यहाँ आई हूँ जब से कोई भी ना मेक अप हो रखा है ना कुछ किसी चीज़ का टायम ही नहीं है इसकीन कैसी हो गई है मेरी सुनीता इसकीन केर पे दिहान दे परना इसकीन घराब हो जाएगे लच्मी की तरह काली हो जाएगे लच्मी सी तो अभी भी सुन्दर हूँ मम्मी बाबा बुला रहे आ रही हूं तो चल हाँ ठीक हाँ बाबाजी हाँ वो मैं ऐसे कह रहा तो लच्मी बेटा तो तर पिहर होआ दो चेहर दस दिन गई भी निया बहुत दिन से और अभी सुनीता है यहां तो उसा मार लेगी हैं और यह थोड़ा घर में जो चल रहा है मामला भी थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो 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 तरह गाम हो ठीके पापार पता चलेगा सुनीता का ना चाहिए अगली सुभा अरे सुनीता बहु अरे ला चाह लेआ अमझे अरा सुनीता चाह लेआ कहान में रुई ठंसका बैटिया सुनना ही रही है चाह दे दे मम्मी मम्मी कहें तेरी बोल गया क्या मम्मी मामा अगनी गई गया के सब्सक्राइब रहे हैं सुनीता सुनीता बना लो जाहे का मेरे लिए भी बना देना रहता हुआ हम जाहा बनाएंगे का भूड़े बड़े बड़े आप रहने दो एकाम करोilt कलो बना लेगा बना लेकारु चाहा बना ले गलत बिजबाद या नानी के बच्चा से बनवाएगी चाहे तू तुम बूड़े बड़े हो वो बच्चा है आई गुम फिरके सुनीता सुनीता ने ठेका ले रखाय काम करने का मेर को नी बता है बना लो और कर लो सुबह सुबह सही लग पड़े एक काम करो मैं बना रहूं तुम पड़े रहो सब किसाब ऐसे है ना चीनी थोड़ी कम रखना मेरे लिए कालो है ना ऐसा मकार लोग आई में देखी मैं मम्मी धीदू किता अच्छा रखती थी ऐसे लग रहा है जैसे सूर रहते हूं इसमें से को मुझा रहा था जेवाल गोटा कहा रखा जेवाल गोटा किसलिए चाहिए वो बाबा को चेहिए था उनको कोई काम है अच्छा थेट खराब हो गया हूं का उन्नमक का टबो लेना उसमें रखा है ठीक है काली सुना बाबा को ऐसे बोलना की बाबा ज्यादा मठ डालनो कि अब लेना थोड़ा साथ समझ रही हो मेरे आती लच्मी दीदी फुर हो गई अपने पीहार हूं मुझे समझ में तो सवारा कि आप आगई देबरानी अब चलो अपने पीहार मजे करो मैं किसी को रोटी बना के नहीं देने वाली मैंने नहीं बनाए है कभी 4-5-6-6 जनों की रोटी मेरे सनी बनेगा मैंने तो अभी अपने मैनीकेर पेडिकेर करवाया था वो खराब हो जाएगा नेल एक्स्टेंशन करवाया था मैं तो आटा भी नहीं लगाने वाली भेजो रो अखो.. यह विचार बच्चा को परहसान करना शुरू कर दिया इसने अट्टी-कटी पढ़िया लेकिन यह नहीं का चाय बनाया दे वह तो भगवान का शुकर है कि मैं इस गर की लोंडिया नहीं हूं रहना पता ये क्या क्या कड़वाते हैं ये घर वाले आ्नलें मेरे से बाबा चाय, ला बेटा ला, दादी चाय, ला बेटा, परेशान हो गया है, चाची, चाय, तुनीता नादेरी किसी को फुल्गे बना के, कालू चाय तो अच्छी बनाई है तुने, अच्छा है अच्छी है कालू, इसके क्या हुआ, यह तो यह सबागी है, एकदम जैसे या चेपा गयो है, इसके, दो नम्मर करने गई होगी चाची, तो उसके खाती रहा और क्या कराईगी हा गएगी और, जाबा काहे मरी है, अभी हागी चाची आगी, फिर गई, यह ता फेर बार गई, मेरे हाथ की चाय हर कोई नहीं जेल सकता, तू नहीं कुछ मिलाया तो नहीं आना चाय मैं, अरे बाबा कैसे बात कर रहे हैं, आपने भी तो पिये चाय, आपके कुछ हुआ, इसा यह बात आदे, मुझे मानना चाहते हो ना, आने दो रुस्तम के पापा को, फिर बताती हो मैं क्या सुनीता क्या चीज है, हमने क्या मिलाय दिया इसकी चाय पे, बहना बापाई, कालू निकल ले यहां से, मैं नाने जा रहा हूं, इसकुल के लेट हो रहा हूं, फिर मैं इसकुल जाओंगा मुझे भी ऐसे लग रहा है कालू के गांडे